नमस्कार, City Post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्युष। आपको पता है कि rlsp सुप्रीमो उपेन्द्र कुशवाहा ने अभी तक अपने पार्टी के प्रत्याशियों का नाम का खुलासा नहीं किया है, खुद ये भी तय नहीं किया है कि कहां से चुनाव लड़ेंगे। लेकिन City Post live के पास जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि उपेन्द्र कुशवाहा की मांग उजियारपुर से भी बहुत है और काराकाट से भी है। काराकाट से वो सांसद हैं और वहां से चुनाव लड़ेंगे, तय है। लेकिन उजियारपुर के लोग जो हैं, उनके समर्थक, वो भी मांग कर रहे हैं कि यहाँ से आप चुनाव लड़िए। तो उपेन्द्र कुशवाहा काफ़ी दुविधा में हैं क्योंकि दोनों जगह से उनको चुनाव लड़ने की मांग पार्टी में हो रही है। और जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि उपेन्द्र कुशवाहा काराकाट के साथ साथ उजियारपुर से भी चुनाव लड़ सकते हैं। जी हाँ, उपेन्द्र कुशवाहा दो जगहों से चुनाव लड़ सकते हैं, एक काराकाट जहां से वो चुनाव जीते हैं, अभी सांसद हैं, और दूसरी सीट है उजियारपुर जहां से वो चुनाव लड़ेंगे और उनका मुकाबला होगा bjp के प्रदेश अध्यक्ष नित्यानंद राय से। दरअसल नित्यानंद राय के लिए बहुत बड़ी चुनौती साबित होंगे उपेन्द्र कुशवाहा, क्योंकि उपेन्द्र कुशवाहा के समाज का वोट बहुत ज़्यादा है वहां पर, और यादव समाज और मुस्लिम पूरी तरह से एकजुट हैं, गोलबंद हैं mahagathbandhan के पक्ष में। ऐसे में अगर उपेन्द्र कुशवाहा उजियारपुर से चुनाव लड़ते हैं तो bjp के प्रदेश अध्यक्ष नित्यानंद राय की चुनौती बढ़ सकती है। तो नित्यानंद राय तो लगातार चुनाव क्षेत्र में घूम रहे हैं और चुनाव तैयारी में जुटे हुए हैं, लेकिन अभी तक उपेन्द्र कुशवाहा ने वहां पर जाकर काम करना शुरू नहीं किया है। लेकिन चूंकि उपेन्द्र कुशवाहा का पुराना नाता रहा है उजियारपुर से, तो उजियारपुर में उनको विशेष तैयारी करने की जरूरत भी नहीं है। mahagathbandhan का भी अच्छा खासा वोट है और ऐसे में जबकि जब पूरा अल्पसंख्यक समाज, यादव समाज एकजुट है, गोलबंद है mahagathbandhan के पक्ष में, उपेन्द्र कुशवाहा के लिए वहां लड़ाई थोड़ी आसान दिख रही है। तो सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है कि उपेन्द्र कुशवाहा के ऊपर पार्टी की तरफ से भी और कार्यकर्ता कार्यकर्ताओं की तरफ से भी बेहद दबाव है कि वो दोनों जगहों से चुनाव लड़ें। तो मानकर चलिए कि उपेन्द्र कुशवाहा की पार्टी को पांच सीटें मिली हैं, दो सीटों पर खुद उपेन्द्र कुशवाहा लड़ेंगे, तीसरी सीट पर भूदेव चौधरी लड़ रहे हैं जमुई से, उनका मुकाबला चिराग पासवान से है। प्रथम चरण के चुनाव में ही मतदान होना है, यानी ग्यारह तारीख को वहां वोट पड़ने हैं। अब वहां भी कांटे का मुकाबला है, कौन जीतेगा कौन हारेगा कह पाना बड़ा मुश्किल है। लेकिन उपेन्द्र कुशवाहा दो जगहों से चुनाव लड़ेंगे, उजियारपुर काराकाट, और उनके पार्टी के भूदेव चौधरी जमुई से लड़ रहे हैं। चौथे उम्मीदवार कौन होंगे बेतिया से अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है, लेकिन ये मानकर चला जा रहा है कि बेतिया से कोई कुशवाहा ही चुनाव लड़ेगा। राजन तिवारी rjd के नेता हैं, बेतिया से चुनाव लड़ना चाहते थे, उनको सीट मिला नहीं तो बगावत की मुद्रा में है और बसपा के टिकट पर चुनाव लड़ने की तैयारी में है। तो उपेन्द्र कुशवाहा के प्रत्याशी की मुश्किल बढ़ सकती है बेतिया में। लेकिन मोतिहारी सीट से चर्चा है कि माधव आनंद जो राष्ट्रीय प्रवक्ता थे उपेन्द्र कुशवाहा की पार्टी के, वो चुनाव प्रचार भी कर रहे थे पिछले तीन महीने से, लेकिन सूत्रों के हवाले से अब खबर आ रही है कि उपेन्द्र कुशवाहा इस सीट को उसी उम्मीदवार को देंगे जो जीते निश्चित रूप से, यानी उनकी पार्टी की जीत सुनिश्चित हो। और माधव आनंद का जिस तरह से अभी स्थानीय लोगों ने विरोध शुरू कर दिया है, rjd के नेता पप्पू पांडे ने विरोध कर दिया है और उस सीट पर दावा ठोक दिया है। इसके बाद ये तय माना जा रहा है कि भूमिहार समाज को साथ लेने के लिए उपेन्द्र कुशवाहा वहां पर नया दांव खेल सकते हैं और कांग्रेस के जो नेता हैं राज्यसभा सांसद अखिलेश सिंह, उनके बेटे को चुनाव मैदान में उतार सकते हैं। मोतिहारी से अखिलेश सिंह भी सांसद रहे हैं, उनका अच्छा जनाधार है वहां पर। तो उपेन्द्र कुशवाहा अखिलेश सिंह के बेटे आकाश सिंह को rlsp का प्रत्याशी मोतिहारी से बना सकते हैं। औपचारिक रूप से तो ऐलान अभी हुआ नहीं है, इसलिए निश्चित रूप से City Post दावा नहीं करता है कि कौन प्रत्याशी होगा, लेकिन सूत्रों के हवाले से जो खबर मिल रही है कि उपेन्द्र कुशवाहा दो सीटों से चुनाव लड़ेंगे, उजियारपुर काराकाट से और मोतिहारी से अखिलेश सिंह के बेटा आकाश सिंह चुनाव लड़ सकते हैं और बेतिया से कोई कुशवाहा चुनाव मैदान में उतरेगा। तो इंतजार करिए, थोड़ी देर के बाद यानी बुध गुरुवार को उपेन्द्र कुशवाहा सामने आकर अपने पार्टी के सभी प्रत्याशियों का नाम का औपचारिक ऐलान कर ही देंगे। तब तक हमारे पास जो खबर थी हमने आपके साथ शेयर किया है। आपको ये खबर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ इसको खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।